झारखंड में ED की कार्रवाई थमने का नाम नहीं ले रही है। एक के बाद एक नए मामलों की जांच ED कर रही है। झारखंड में ED केवल मनी लाउन्ड्रिंग के जांच करने तक सीमित नहीं है। मनी लाउन्ड्रिंग की जांच के बाद अब ED परीक्षा में हुए घोटालों की भी जांच करने वाली है। हाँ, सही सुना आपने, झारखंड में हुए jssc cgl की परीक्षा में पेपर लीक होने के मामले पर अब ED की एंट्री होने वाली है। अब ED इस केस को सॉल्व करेगी। रिपोर्ट्स की माने तो jssc पेपर लीक मामले की ED जांच को लेकर ED ने रांची पुलिस को पत्र लिखकर jssc द्वारा नामकुम थाना में दर्ज कराई गई एफआईआर की कॉपी मंगाई है। दरअसल jssc की ओर से आयोजित सामान्य स्नातक योग्यताधारी संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा 2023 का प्रश्न पत्र लीक हो गया था। प्रश्न पत्र लीक होने के मामले में प्राथमिकी दर्ज की गई है। आयोग की प्रभारी अवर सचिव मधुमिता कुमारी ने नामकुम थाने में अज्ञात लोगों के खिलाफ मुकदमा दर्ज कराया है। प्राथमिकी में कहा गया है कि 28 जनवरी को परीक्षा शुरू होने से पहले प्रश्न पत्र लीक हो गया। इसकी जानकारी सोशल मीडिया के माध्यम से आयोग को मिली। इस मामले में धारा चार सौ सड़सठ, चार सौ अड़सठ, चार सौ बीस, आईपीसी छियासठ, आईटी एक्ट और Jharkhand conduct of examination act 2001 के तहत मामला दर्ज किया गया है, जिसके बाद आयोग ने तृतीय पाली की परीक्षा रद्द कर दी थी। पूरे मामले पर एक नजर डालें तो बीते 28 जनवरी को लगभग एक दशक के बाद राज्य भर के विभिन्न जिलों में jssc cgl की परीक्षा हुई, लेकिन परीक्षा होने के पहले ही प्रश्न पत्र लीक हो गए। इस मामले को गंभीरता से लेते हुए तत्कालीन पेपर 3 को रद्द कर दिया गया था। साथ ही 4 फरवरी की परीक्षा को भी स्थगित कर दिया गया। पेपर लीक होने के मामले की जांच करने के लिए नामकुम थाना में प्राथमिकी दर्ज कराई गई। झारखंड कर्मचारी चयन आयोग के सेक्रेटरी मधुमिता कुमारी ने अज्ञात लोगों के खिलाफ मामला दर्ज कराया। पुलिस से आयोग ने दोषी लोगों के विरुद्ध कठोर कानूनी कार्रवाई करने का अनुरोध किया है। वहीं आयोग ने प्रश्न पत्र लीक होने में आयोग के पदाधिकारी एवं कर्मचारियों की किसी भी तरह की संलिप्तता से इनकार किया है। और अब झारखंड कर्मचारी चयन आयोग इसकी समीक्षा कर रहा है कि प्रश्न पत्रों से भरा सीलबंद बक्सा कब और कैसे खुला। आयोग के अनुसार संबंधित एजेंसी द्वारा सीलबंद परीक्षा सामग्री रांची जिला कोषागार को उपलब्ध कराई गई थी। यहां से 22 एवं 23 जनवरी को परीक्षा सामग्री सभी जिलों के संबंधित दंडाधिकारी को सीलबंद वितरित की गई थी। सीलबंद परीक्षा सामग्री को सभी परीक्षा केंद्रों पर केंद्राधीक्षक, दंडाधिकारी तथा परीक्षार्थियों की उपस्थिति में परीक्षा शुरू होने से 15 मिनट पहले खोलना था। किस केंद्र पर यह सामग्री कितने बजे खुली, इसकी समीक्षा की जा रही है। हालांकि झारखंड में प्रश्न पत्र लीक होने का यह कोई पहला मामला नहीं है। झारखंड के अभ्यर्थियों के साथ हर बार इस तरह का धोखा होता ही रहता है। हेमंत सोरेन की सरकार ने भी इसके खिलाफ कानून बनाए थे, लेकिन अब तक कुछ खास एक्शन नहीं लिया गया है। अब देखना होगा कि झारखंड में पेपर लीक मामले में ED क्या बड़ा एक्शन लेती है। फिलहाल के लिए इतना ही। मेरा नाम है अवंतिका और आप देख रहे थे the fourth pillar dot news.
अगर आप चाहते हैं कि हमारे वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बिना देरी के मिलता रहे तो आप इस चैनल को फॉलो और सब्सक्राइब जरूर कर लें। बाकी आप हमारे काम को लेकर कोई सुझाव हमें देना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में आप सादर आमंत्रित हैं। इसके अलावा हमारे वीडियोस आपको अलग-अलग ठिकानों जैसे फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर पर भी देखने को मिलेंगे, जिसके लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिए गए हैं। शुक्रिया।